Hello everyone, circle of education welcomes you. Englishliterature writer series में हम विलियम shakespeare को कर रहे हैं, जिसमें अब तक हम उनकी two great tragedies Hamlet and Othello को बहुत ही डिटेल में कवर कर चुके हैं। अगर आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखी है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लें। आज की इस वीडियो में हम उनकी अनदर ग्रेट ट्रेजेडी को बहुत ही डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है, नोट्स समझ आ रहे हैं, तो वीडियो को लाइक करें, आपके जो भी ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में रखें, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम इसका टाइटल देख लेते हैं, the tragedy of King Lear, जिसकी कंपोजिशन डेट है 1605। फ्रेंड, shakespeare के प्लेस की जो भी मैं डेट बता रही हूँ वो उन्होंने कब लिखे थे वो तब की डेट है, क्योंकि पब्लिश तो ये सारे हुए थे फर्स्ट फोलियो में जो कि 1623 में आई थी, तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। बात करें अगर इसकी कैटेगरी की तो वो ट्रेजेडी है, सेटिंग जो है इसकी वो ब्रिटेन रखी गई है। बात करें अगर इसके ट्रेजिक फ्लो की, तो ट्रेजिक फ्लो क्या होता है ये पहले मैं आपको समझा देती हूँ। किसी स्टोरी में जो मेन कैरेक्टर होता है, जो प्रोटैगनिस्ट होता है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स में कुछ ऐसी कमियाँ होती हैं, कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं जिसकी वजह से प्ले में ट्रेजेडी आती है, उसका डाउनफॉल आता है, उसी को ट्रेजिक फ्लो बोला गया है। तो इस प्ले में जो मेन कैरेक्टर है उसका ट्रेजिक फ्लो होता है फ्लैटरी, यानी उसको चापलूसी बहुत पसंद होती है कि उसके आसपास के लोग जो है उसकी तारीफ़ें करें, और ईगोटिज्म, इन वजह से ही जो होता है इस प्ले में मेन कैरेक्टर का ट्रेजिक फ्लो हमें देखने को मिलता है। चलिए अब इस प्ले के sources की बात कर लेते हैं। तो जो पहला सोर्स है वो होलिंस्ड का ही क्रॉनिकल्स है, chronicles of England, Scotland and Ireland. Another source है the true chronicle history of King Lear, यहाँ पे लेयर की स्पेलिंग अलग है, एंड हिज थ्री डॉटर्स। कुछ और sources भी हैं जैसे the mirror for magistrates by John Higgins, Arcadia जो कि सिडनी की थी, फेरी क्वीन जो कि स्पेंसर्स की थी। इनके थोड़े बहुत जो है रेफरेंस हमें देखने को मिलते हैं King Lear में। स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले चलिए हम कैरेक्टर्स देख लेते हैं इस प्ले के। तो पहला जो मेन कैरेक्टर है, जो प्रोटैगनिस्ट है इस प्ले का, वो है King Lear, जिसके नाम पे इस प्ले का टाइटल है। तो King Lear जो है वो ब्रिटेन के किंग हैं, 80 इयर्स के हैं, 80 साल के हो चुके हैं, बूढ़े हो चुके हैं, प्रोटैगनिस्ट हैं, और इस किंग की 3 डॉटर्स हैं, कोई भी बेटा नहीं है, सिर्फ बेटियां हैं। जिसमें सबसे बड़ी बेटी जो होती है उसका नाम होता है जॉनरिल, सेकंड डॉटर जो होती है उसका नाम होता है रीगन, और जो सबसे छोटी यंगेस्ट डॉटर होती है उसका नाम होता है कोर्डेलिया। जॉनरिल जो होती है वो सबसे बड़ी डॉटर होती है, उनकी शादी होती है ड्यूक ऑफ एल्बेनी से, और प्ले में हमें देखने को मिलता है कि इनका अफेयर चलता है एडमंड के साथ। ये करेक्टर हम आगे डिस्कस करेंगे। जॉनरिल जो होती है अपने फादर को ही चीट करती है, धोखा देती है, और इनका नेचर जो है बहुत ज़्यादा क्रूएल दिखाया गया है इस प्ले में। किस डॉटर की किससे शादी हुई ये आपको याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तो जॉनरिल की शादी हुई है ड्यूक ऑफ एल्बेनी से। ये याद रखने के लिए आपको एक शॉर्ट ट्रिक मैं बता देती हूँ, आप एजी करके इसको याद कर सकते हैं।
ए से एल्बेनी और जी से जॉनरिल। इनकी सेकंड डॉटर होती है रेगन, जिसकी शादी होती है ड्यूक ऑफ कॉर्नवल के साथ। इसको आप आरसी के नाम से याद रख सकते हैं। इनकी जो यंगेस्ट डॉटर होती है उसका नाम होता है कॉर्डेलिया, और इनकी यंगेस्ट डॉटर ही जो होती है लॉयल होती है अपने फादर के लिए, और कॉर्डेलिया की शादी होती है किंग ऑफ फ्रांस से। तो करेक्टर्स में अब तक हमने King Lear उनकी डॉटर्स को देखा। आइए अब हम इनके हस्बैंड्स देखते हैं। तो ड्यूक ऑफ एल्बेनी जो होते हैं वो जॉनरिल के हस्बैंड हैं, गुड पर्सन होते हैं, और इनकी वाइफ जॉनरिल जब अपने फादर के साथ बुरा व्यवहार कर रही होती है तो एल्बेनी जो है प्रोटेस्ट करते हैं, अगेंस्ट जाते हैं जॉनरिल के। ड्यूक ऑफ कॉर्नवाल जो है वो रीगन के हस्बैंड हैं, बहुत क्रूएल होते हैं, डोमिनेटिंग होते हैं। किंग ऑफ फ्रांस जो होते हैं ये शादी करते हैं कॉर्डेलिया से। ड्यूक ऑफ बरगंडी जो होते हैं ये कॉर्डेलिया के स्यूटर होते हैं। पहले इनकी शादी कॉर्डेलिया से होने वाली होती है, लेकिन ये कॉर्डेलिया को रिजेक्ट कर देते हैं क्योंकि कॉर्डेलिया को डाउरी में कुछ भी नहीं मिलने वाला होता है। ये हम प्ले में डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो अब तक हमने एक फैमिली डिस्कस करी है, अब हम दूसरी फैमिली के कुछ करेक्टर्स डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट करेक्टर है अर्ल ऑफ ग्लॉस्टर। ये भी ओल्ड हैं और इनका भी जो नेचर है वो फुलिश दिखाया गया है। इस प्ले में King Lear और अर्ल ऑफ ग्लॉस्टर दोनों को ही फुलिश दिखाया गया है क्योंकि ये सही गलत की जो है पहचान नहीं कर पाते हैं। लेकिन अर्ल ऑफ ग्लॉस्टर जो होते हैं वो लॉयल होते हैं King Lear के लिए, और इनकी स्टोरी जो है ना वो पैरेलल चल रही होती है King Lear से। और अर्ल ऑफ ग्लॉस्टर के दो बेटे होते हैं, जिसमें से एक जो होता है उनका लीगल सन होता है, दूसरा जो होता है इलेजिटिमेट सन होता है, यानी नाजायज़ बच्चा होता है। तो जो इनका लीगल सन होता है उसका नाम होता है एडगार, जो कि प्ले में आगे चल के खुद का वेश बदलता है, डिस्गाइज करता है खुद को as poor Tom. Second son जो होता है इनका उसका नाम है एडमंड, इलेजिटिमेट सन है ये। ये क्रूएल होता है और अपने ही फादर और ब्रदर यानी एडगार का ये मर्डर प्लान करता है। अदर करेक्टर्स हैं अर्ल ऑफ केंट, ये भी डिस्गाइज करते हैं खुद को बाद में प्ले में। लॉयल फ्रेंड होते हैं लियर के, कॉर्डेलिया को सपोर्ट करते हैं। इस पे क्वेश्चन बन चुका है कि कौन सा वो करेक्टर है जो कॉर्डेलिया को सपोर्ट करता है, तो आपका आंसर होगा अर्ल ऑफ केंट। और इसीलिए जो है लियर जो है इनको भी बैनिश कर देते हैं अपने राज्य से, और बाद में ये खुद को डिस्गाइज करते हैं, वेश बदल के केस के रूप में आते हैं लियर के पास। ये कुछ माइनर करेक्टर्स हैं। फूल जो है इंपॉर्टेंट करेक्टर है, इस पे क्वेश्चन बन सकता है, तो ये जेस्टर है King Lear का। और इस पूरे प्ले में समझदारी की बातें जो है वो सिर्फ फूल ही करता है। ओसवाल्ड जो है बहुत इंपॉर्टेंट करेक्टर है, ये जॉनरिल का जो है सर्वेंट होता है, स्टेवार्ड होता है, चीफ सर्वेंट होता है। बाकी ये माइनर करेक्टर्स हैं, ओल्ड मैन, हुरान, डॉक्टर। तो ये सारे जो है करेक्टर हमें प्ले में देखने को मिलते हैं। चलिए आइए अब हम स्टोरी को बहुत ही डिटेल में करते हैं। स्टोरी के साथ साथ ये करेक्टर आपको और क्लियर हो जाएंगे। तो प्ले स्टार्ट होता है कोर्ट सीन से। कोर्ट सीन में क्या होता है कि अर्ल ऑफ ग्लोस्टर जो होते हैं वो अपनी इलेजिटिमेट यानी जो उनका नाजायज़ बेटा होता है एडमंड, उसको इंट्रोड्यूस कराते हैं अर्ल ऑफ केंट से, यानी राज दरबार लगा हुआ है, वहाँ पे अर्ल बैठे हुए हैं और एक दूसरे से ये बात कर रहे हैं। उतने में ही King Lear यानी जो ब्रिटेन के किंग हैं उनकी एंट्री होती है और वो अब डिसाइड करते हैं कि अब उनको रिटायर होना है, उनकी उम्र हो चुकी है, अस्सी साल के हो चुके हैं। तो वो डिसीजन लेते हैं कि वो अपनी इस किंगडम को अपनी तीनों बेटियों में बांट देंगे। लेकिन इसके लिए वो कौन सी टेक्निक रखते हैं आगे कि जो बेटी उनको सबसे ज़्यादा प्यार करेगी या जो जितना प्यार करेगा उसके अकॉर्डिंग ही उसको जो है वो पोर्शन मिलेगा किंगडम का। तो यहाँ पे बेसिकली King Lear जो है अपनी तारीफ सुनना चाहते हैं अपनी बेटियों से, उस बेसिस पे जो है ये किंगडम को डिवाइड करेंगे। तो जो इनकी दो बड़ी बेटियाँ होती हैं जॉनरिल एंड रीगन, ये बहुत तारीफ़ करती हैं, चापलूसी करती हैं अपने फादर की, बड़ी बड़ी बातें कहती हैं उनकी तारीफ़ में, जिससे King Lear जो है खुश होकर के इनको इनका पोर्शन जो है वो दे देता है। फिर बात आती है कॉर्डेलिया की, और कॉर्डेलिया जो है बहुत बड़ी बड़ी बातें नहीं करती है, बहुत ज़्यादा चापलूसी नहीं करती है, वो सीधी बात बोलती है कि मैं अपने पिता से उतना ही प्यार करती हूँ, मैं अपने फादर से उतना ही प्यार करती हूँ जितना एक डॉटर को अपने फादर से करना चाहिए। ये सुन करके King Lear को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। King Lear उसको बार बार और बातें बोलने को बोलता है, लेकिन कॉर्डेलिया जो है वो चुप हो जाती है। इससे King Lear बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं और उसको किंगडम से बैनिश कर देते हैं, डिसोन कर देते हैं, बेदखल कर देते हैं। कॉर्डेलिया की जो है ना शादी होने वाली होती है, क्योंकि अब उसको किंगडम से बेदखल कर चुके हैं, साथ में उसको अब डाउरी में भी कुछ नहीं मिलेगा, तो इसलिए जो ड्यूक ऑफ बरगंडी होते हैं, जो कि स्यूटर होते हैं कॉर्डेलिया के, वो रिजेक्ट कर देते हैं कॉर्डेलिया को कि वो अपने साथ अब कोई दहेज नहीं लाएगी। साथ ही किंग ऑफ फ्रांस भी बैठे रहते हैं, वो कॉर्डेलिया को समझते हैं और वो जो है आगे आकर कॉर्डेलिया को एक्सेप्ट करते हैं एज his wife. Cordelia की जो है शादी हो जाती है किंग ऑफ फ्रांस से। तो जो अर्ल ऑफ केंट होता है दरबार में, वो King Lear के आगे कॉर्डेलिया का साइड लेता है, जिससे King Lear को और ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो अर्ल ऑफ केंट को भी जो है वो अपने राज्य से बेदखल कर देते हैं। तो अब जो है राज्य का बंटवारा हो चुका है जॉनरिल और रीगन के बीच में, और King Lear डिसाइड करते हैं कि वो अल्टरनेट बेसिस पे जो है दोनों के साथ रहेंगे। तो ये अब तक चल रही थी किंग की स्टोरी। इनके पैरेलल ही जो है स्टोरी चलती है the earl of Gloucester की, जिनके दो बेटे हैं एडगार और एडमंड। एडगार जो है वो लीगल सन है और एडमंड जो है इलेजिटिमेट है, यंगर है। तो एडमंड जो है क्योंकि इलेजिटिमेट सन है, उसको हमेशा ये डर लगा रहता है कि ऐसा ना हो कि मेरे फादर जो है सारी प्रॉपर्टी अपने लीगल सन एडगार को दे दें, इसलिए वो बहुत ज़्यादा डेस्परेट रहता है कि वो खुद को राइटफुल सन जो है वो रिकॉग्नाइज करवाएगा ग्लॉस्टर का। तो इसके लिए क्या करता है ना, एडमंड खुद की हल्की सी कलाई काट लेता है अपने ही तलवार से और अपने फादर के पास जाता है, उनको बहकाता है, उनको परसुएड करता है कि जो आपका बेटा है एडगार वो आपकी जान लेना चाहता है, इसके लिए वो मेरे साथ मिलके प्लानिंग कर रहा था, जब मैंने मना किया तो उसने मुझे चोट पहुंचा दी।
ये सुन के ग्लॉस्टर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, बिना ये जाने समझे कि एडमंड जो है वो सच कह रहा है या गलत कह रहा है, वो एक डेथ वारंट जो है वो इशू कर देता है अपने बेटे एडगार के लिए। फिर एडमंड क्या करता है, अपने अपने भाई एडगार के पास जाता है और एडगार को वार्निंग देता है कि तुम्हें अपनी जान बचानी है तो भाग जाओ, क्योंकि फादर ने तुम्हारे लिए डेथ वारंट जो है वो इशू कर दिया है। तो एडगार जो है बेचारा राज्य से भाग जाता है और किसी कोने में एक भिखारी बन के पुअर टॉम के नाम से रहना शुरू कर देता है। फिर स्टोरी मूव करती है लियर की तरफ। लियर जो है अपनी बड़ी बेटी जॉनरिल के पास जाता है और जो अर्ल ऑफ केंट होता है जिसको बैनिश कर देते हैं लियर, क्योंकि वो कॉर्डेलिया को सपोर्ट कर रहा होता है, लेकिन केंट जो होता है ना बहुत लॉयल होता है लियर के लिए, तो वो वापस से दोबारा वेश बदल के लियर के पास आता है और एज अ सर्वेंट जो है वो उनको सर्व करने लगता है। तो वो क्या करता है ना, ओसवाल्ड की जो है इंसल्ट करता है। ओसवाल्ड जो होता है फेवरेट सर्वेंट होता है जॉनरिल का। तो जॉनरिल क्या है ना, बहुत ज़्यादा इरिटेट होने लगती है अपने फादर यानी लियर के जितने भी फॉलोवर्स होते हैं ना, हंड्रेड फॉलोवर्स होते हैं, सर्वेंट कह लो, उनके बिहेवियर से। तो जॉनरिल को लगता है कि ये जो सर्वेंट्स है ना, ये एल्बेनी कैस्टल की लाइफस्टाइल को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे हैं। तो इस बीच जो है जॉनरिल की जो है लड़ाई झगड़ा हो जाता है अपने फादर King Lear से। लियर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, वो दुखी होता है, कर्स करता है जॉनरिल को, बोलता है कि भगवान तुमको कभी औलाद ना दे, और ये बोल करके वो निकल जाता है रीगन की तरफ, जो उनकी सेकंड डॉटर होती है। तो रीगन क्या होता है ना, उल्टा अपनी सिस्टर को ही सपोर्ट करती है और ये दोनों बहनें जो होती हैं वो लियर को बोलती हैं कि आपको इतने सारे सर्वेंट्स की क्या ज़रूरत है, आप इनमें से जो है कुछ को निकाल दो। लेकिन बाद में फिर क्या कहती हैं कि आपको किसी भी सर्वेंट की ज़रूरत नहीं है, आप सबको ही जो है वो काम से हटा दो। तो लियर अब क्या करता है, दोनों ही बेटियों का घर छोड़ के वहाँ से निकल पड़ता है। फूल और केंट जो होते हैं वो दोनों ही King Lear के साथ होते हैं। ये आपको याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन बन चुका है कि जब King Lear दोनों का घर छोड़ के जाते हैं तो उनके साथ कौन होता है, केंट और फूल। तो जब वो महल छोड़ के जा रहे होते हैं तो जो ग्लॉस्टर होता है वो असिस्ट करता है लियर को और उसके साथ जो लॉयल उसके सर्वेंट्स होते हैं केंट और फूल को। तो अब जो है ना लियर को बहुत दुख हो रहा होता है अपने इस डिसीजन पे, और कॉर्डेलिया को जो वो बैनिश कर देता है इस बात से वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है और वो तूफान के बीच में चला जाता है, वो पागल हो जाता है। उसको वो तूफान जो है वो महसूस ही नहीं हो रहा होता है, वो तूफान को एक बड़ा सा लेक्चर दे रहा होता है। तो जो ग्लॉस्टर होता है ना वो हेल्प करना चाहता है King Lear की, और वो ये बात जो है वो अपने सन एडमंड से शेयर कर देता है। और साथ ही साथ जो ग्लॉस्टर है वो केंट को एडवाइस करता है कि लियर को जो है वो डोवर पे लेकर के जाओ, वहाँ पे जो है कॉर्डेलिया अपनी फ्रेंच आर्मी को लेकर के आ रही है, वो अपने फादर के लिए जो है दोनों सिस्टर के अगेंस्ट जो है वो लड़ाई करेगी। एडमंड जो होता है वो मैसेंजर का काम करता है दोनों सिस्टर्स के बीच में, और दोनों के ही साथ जो है इसका अफेयर चल रहा होता है। तो अब जो है एडमंड क्या करता है, कॉर्नवाल के पास जाता है, जो कि हस्बैंड होता है रीगन का, और अपने ही फादर के खिलाफ जो है वो भड़काना शुरू कर देता है कि ग्लोस्टर जो है ना हमारा एनिमी है, क्योंकि वो King Lear के लिए बहुत ज़्यादा लॉयल है, तो इसीलिए जो है वो हमारा एनिमी है। तो ग्लोस्टर को सज़ा देने के लिए लोग क्या करते हैं ना, उसकी आंखें दोनों निकाल लेते हैं, उसको देशद्रोही जो है ये बना देते हैं। और बाद में क्या होता है कि जो कॉर्नवाल होता है ना, एक सर्वेंट जो है वो उसको जा करके कॉर्नवाल को मार देता है, क्योंकि वो ग्लोस्टर को इस तरीके से सजा देता है। तो यानी जो रीगन का हस्बैंड है कॉर्नवाल, अब जो है उसकी डेथ हो चुकी है और रीगन जो है अब एडमंड की हेल्प के साथ जो है वो कंटिन्यू करती है रूल करना। और दूसरी तरफ सीन ये चल रहा होता है कि जो एडगार होता है, जो लीगल सन होता है ग्लोस्टर का, वो पागल होने की एक्टिंग कर रहा होता है, भिखारी बन के रह रहा होता है एज अ पुअर टॉम एक हट में, एक झोपड़ी में। बाहर तूफान चल रहा होता है, तो जो फूल और King Lear होते हैं वो सब जो है एक शेल्टर में आ जाते हैं, एक साथ वो एक कंपेनियन की तरह वहाँ पे हैं। और एडगार को जो है अब पता चलता है कि जो उसके फादर हैं ग्लोस्टर, वो जो है दुख में, दर्द में यहाँ वहाँ भटक रहे हैं, वो अंधे हो चुके हैं, उनकी आंखें निकाल ली गई हैं। तो इस बात से जो है वो बहुत ज़्यादा दुखी होता है। और अब जो है उसके फादर भी जो है वो उसको नहीं पहचान पा रहे होते हैं, क्योंकि अब उनकी आंखें नहीं हैं। ग्लोस्टर की जो फिर मुलाकात होती है King Lear से, वो होती है डोवर बीच पे, ये आपको याद रखना है। अब जो जॉनरिल है ना, उसकी और उसके हस्बैंड के बीच में भी जो है बहुत ज़्यादा दूरियां आनी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि जॉनरिल का अफेयर चल रहा होता है एडमंड के साथ। जॉनरिल जो है एक लेटर देती है ओसवाल्ड को, जो उसका सर्वेंट है, जो कि एडमंड के लिए होता है, और वो लेटर जो है ना उसका हस्बैंड अल्बेनी जो है वो पढ़ लेता है, जिससे उसे पता चलता है कि उसकी वाइफ उसे चीट कर रही है और एक टाइम पे ये दोनों मिलके जो है मेरा ही मर्डर करने वाले हैं। साथ ही साथ ओसवाल्ड को ये ऑर्डर मिला होता है कि तुमको जो है ग्लोस्टर को मारना है, इसके बदले जो है तुम्हें रिवॉर्ड मिलेगा। तो ओसवाल्ड जो है वो मारने जा रहा होता है ग्लोस्टर को, लेकिन एडगार आ जाता है और वो ओसवाल्ड को ही मार देता है। अब ग्लोस्टर और एडगार जो है वो एक साथ हैं, लेकिन ग्लोस्टर जो है उसकी डेथ हो जाती है हार्ट अटैक आने के कारण, ये आपको याद रखना है। अब डोवर बीच पे King Lear जो है और कॉर्डेलिया जो है वो री यूनाइट हो चुके हैं। अब जो है एल्बेनी की जो आर्मी है ना, उसको एडमंड लीड कर रहा होता है और वो फ्रेंच फोर्स को जो है वो हरा देता है। लियर और कॉर्डेलिया को वो पकड़ लेता है, बंदी बना लेता है और वो जो है डेथ ऑर्डर दे देता है दोनों के लिए, लियर और कॉर्डेलिया के लिए, कि इनको फांसी पे लटका के मार दिया जाए। अब जो है बैटल ख़त्म हो चुका है, तो जो दोनों बहनें होती हैं जॉनरिल और रीगन, ये दोनों लड़ने लगती हैं एडमंड के लिए। दोनों जो ही चाहती हैं कि एडमंड के साथ जो है उनकी शादी हो जाए, और रीगन जो है जॉनरिल के आगे अपनी पॉइंट रखती है कि एडमंड को मेरे साथ रहना चाहिए, क्योंकि अब जो है मेरा हस्बैंड जिंदा नहीं है और तुम्हारे पास तो तुम्हारा हस्बैंड है। तो जॉनरिल क्या करती है, पॉइजन दे देती है रीगन को, जिसके कारण रीगन की डेथ हो जाती है।
दूसरी साइड एल्बेनी जो है, हस्बैंड जॉनरिल का, उसको भी सॉरी जॉनरिल का सच पता चल चुका होता है कि उसका अफेयर चल रहा है एडमंड के साथ और वो मर्डर करने वाली है उसका। तो अब जो जॉनरिल होती है ना, उसको थोड़ा पछतावा होता है, वो गिल्ट में आती है और खुद की ही जो है वो जान ले लेती है। तो उसी बैटल में जो एडगार होता है, जो रियल सन होता है ग्लॉस्टर का, वो एक लॉयल नाइट के रूप में जो है खुद का भेष बदल के रहता है और अब जो है वो चैलेंज करता है एडमंड को कि चलो एक डुएल हो जाए। दोनों के बीच में लड़ाई होती है और एडगार जो है वो एडमंड को जो है घायल कर देता है और मरते मरते एडमंड जो है वो कन्फेस कर देता है अपने सारे ही क्राइम्स को और साथ ही साथ वो ये भी बताता है कि उसने डेथ ऑर्डर दे दिया है King Lear और कोर्डिलिया के लिए, लेकिन ये बताने में बहुत लेट हो जाता है और वो चाह करके भी जो है कोर्डिलिया को नहीं बचा पाते हैं। जब तक जो है वो ऑर्डर कैंसिल होता, कोर्डिलिया को ऑलरेडी फांसी पे जो हैंगमैन है वो लटका चुका होता है। ये देख करके King Lear बहुत ज़्यादा दुखी होता है, कोर्डिलिया को अपनी गोद में लेता है। अब उसे बहुत पछतावा होता है, वो बहुत ज़्यादा रो रहा होता है और इसी दुख के साथ जो है वो लियर की भी डेथ हो जाती है। और प्ले के एंड जो में दिखाया जाता है कि एल्बेनी जो है, ड्यूक ऑफ एल्बेनी और एडगार जो हैं वो अब दोबारा से अपना किंगडम जो है ऑर्गेनाइज कर रहे होते हैं। तो आज की इस वीडियो को हम यहीं कंप्लीट करते हैं क्योंकि वीडियो जो है बहुत ज़्यादा लेंदी हो जा रही है। नेक्स्ट वीडियो में हम King Lear से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे जो एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं, नोट्स समझ आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें, आपके जो भी ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में रखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.